Everyone, good afternoon and welcome back to my channel. तो जी जो वीडियो है ना, ये मंगलवार की दोपहर का वीडियो है। तो आपको पता ही है कि सर्दी का सितम तो बिल्कुल वैसा ही है, बहुत सर्दी हो रही है, बहुत ज़्यादा ठंडी हो रही है और टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा डाउन है। तो देखिए दोपहर के टाइम भी कितनी तेज़ हवा चल रही है। तो बस यहाँ पर मैं जो है कपड़े डालने के लिए आई हूँ। तो आजकल हम घर में सब मिला के ना सात लोग हैं और <laughs> तब इतने सारे कपड़े हो जाते हैं ना जब इतने सारे लोग रहते हैं, क्योंकि बच्चे हैं, चार तो बच्चे हैं, फिर हम लोग बड़े हैं तीन। तो देखिए यहाँ पर जो है ना दोपहर में ही मैं कपड़े डाल रही थी और इतनी तेज़ ठंडी ठंडी हवा चल रही है ना कि दो दो दिन लग रहे हैं, कपड़े ही नहीं सूख रहे हैं। तो बस कपड़े वगैरह डाल के मैं आ चुकी हूँ। उसके बाद अब जो है लंच की तैयारी होगी। तो थोड़ा सा ना टाइम हो गया था आज लंच में, क्योंकि हम लोग जो है ना आजकल सुबह थोड़ा सा लेट उठते हैं और जब लेट उठते हैं तो सारा काम जो है देर से ही होता है। तो अभी जो है ना मैं बनाने वाली हूँ सब बच्चों के लिए मैगी। तो मैगी बच्चों को बहुत पसंद है और वैसे भी जब दोपहर के खाने में जो है लेट हो जाता है ना तो फिर मैगी ही एक ऑप्शन नज़र आता है। और वैसे भी सर्दियां हैं, सर्दियों में इस तरीके का खाना बहुत अच्छा लगता है। तो जैसे ही बच्चों को पता लगा कि मैं मैगी बना रही हूँ, चारों के चारों बच्चे हो गए थे खूब खुश। और बस और क्या चाहिए, बच्चे खुश हो जाएं, खुश होके कुछ खा लें तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। तो लोग बहुत ज़्यादा शिकायतें कर रहे थे कि दी आप डेली वीडियो नहीं डाल रहे हो, आपके वीडियो में फिर से जो है लेट होने लगा है। तो यार उसके लिए सॉरी। आप लोगों को पता है एक तो सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है, सर्दी तो रही एक तरफ की बात, और आपको ये भी पता है कि घर में जो है ना गेस्ट आए हुए हैं तो हो जाता है, तो फिर उनको भी जो है ना उनके साथ भी पूरा टाइम देना पड़ता है। हम लोगों का क्या हो रहा है ना कि हम लोग घर से बाहर रहते हैं मोस्टली, मतलब इधर उधर घूमते फिरते रहते हैं, तो उस बीच ना थोड़ा सा वीडियो का ऐसा ही हो रहा है ना, तो <laughs> वीडियो बनाने का टाइम मिल पाता है और थोड़ा बहुत जो शूट होता है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। यही रीज़न है कि वीडियो आने में लेट हो रहा है, क्योंकि एडिटिंग में भी जो है ना थोड़ा सा टाइम का गड़बड़ हो जाता है, आप समझ सकते हैं इस चीज़ को, तो इस वजह से। तो देखिए यहाँ पर जो है ना मैंने चारों बच्चों के लिए मैगी जो है ना रख दी है प्लेट में और सब बच्चे आ गए हैं। आपको दिख रहा होगा टाइल्स में, देखिए ब्लैक कलर की जो टाइल्स है ना किचन की, उसमें देखिए आपको <laughs> बच्चे जो है नज़र आ जाएंगे। तो बच्चे हो गए थे खूब खुश और अच्छे से सबने मैगी खाई। उसके बाद ये है नेक्स्ट डे का वीडियो। तो ये बुधवार का वीडियो है, सुबह का टाइम है और आज जो है बच्चों को जाना है स्कूल। तो वंशिका और रुके ना बुधवार तक भी मतलब विंटर वेकेशन नहीं स्टार्ट हुए थे, उनको जाना ही था बीच बीच में। तो इस वजह से जो है मैं उनके लिए टिफ़िन की तैयारी कर रही हूँ यहाँ पर। सर पता है क्या होता है कि जब इतनी सर्दी में बच्चे सोए रहते हैं ना तो उनको उठाने में इतना सुबह सुबह दिल दुखता है ना, बेचारे गर्माइश में सोए रहते हैं, उसके बाद उन्हें उठाओ फिर नहला धुला के स्कूल भेजो। तो बहुत जगह तो स्कूल बंद हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पर पता नहीं क्या हुआ है जो अभी तक भी विंटर वेकेशन स्टार्ट नहीं हुए। शायद ट्वेंटी एट या ट्वेंटी नाइन से शायद शुरू हो जाएँगे। तो देखिए यहाँ पर जो है ना मैंने आटा गूंद दिया है और आज जो है बच्चों को बिल्कुल मैं सिंपल सा नाश्ता देने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा अभी मैं तामझाम नहीं करूँगी सुबह सुबह उठ के, क्योंकि ना मेरे पास सब्ज़ी भी नहीं थी। फिर मैंने बच्चों से पूछा तो फिर उनकी जो भी फरमाइश होती है तो कुछ ऑप्शन वो ऐसे भी रखते हैं जो ईज़िली अवेलेबल होते हैं घर पे। तो बस यहाँ पर आटा मैंने गूंद दिया है, मैं जल्दी से जो है उनके लिए पराठे बनाऊँगी। और बच्चे उठ चुके थे, वो अपना जो है रेडी हो रहे थे और जब तक वो अपना रेडी होते तब तक जो है मैं उनके नाश्ते की तैयारी करती हूँ। मैंने सुबह बच्चों को स्कूल के लिए उठाया तो बिल्कुल भी उठने को रेडी नहीं थे, क्योंकि उनके जो है ना आपको पता है कज़न ब्रदर और सिस्टर आए हुए हैं और जब बच्चे अपने सामने दूसरे बच्चों को सोते हुए देखते हैं ना तो उनका उठने का वैसे ही मन नहीं करता है। लेकिन बड़ी मुश्किल में मैंने उठ उन्हें उठाया कि नहीं उठ जाओ, स्कूल जाना है, एक ही दिन जाना है, तो इस वजह से फिर वो उठ गए थे। तो देखिए यहाँ पर जो है अभी मैं सिर्फ दोनों बच्चों के लिए ही नाश्ता बनाऊँगी, बाकी सबके लिए मैं बाद में बनाऊँगी, अभी सब लोग सो रहे थे। तो बस यहाँ पर मैंने ट्रायंगल शेप के आज पराठे बनाए हैं। ऐसे ही सर्दियाँ शुरू होती है तो इतने ज़्यादा पराठे बनने शुरू हो जाते हैं ना कि पूछिए ही मत। मतलब हर दिन जो है पराठे बनते हैं और फिर जब घर में कोई आता है ना तो एक ही ऑप्शन नज़र आता है, चलो इस चीज़ के पराठे बना देते हैं। तो आप लोगों का कमेंट आया था अभी एक दो दिन पहले कि आप आलू के पराठे बहुत बनाते हो और किसी चीज़ के नहीं बनाते हो। तो ऐसा नहीं है, आलू के पराठे का ऑप्शन मैं तब चूज़ करती हूँ जब मेरे पास कोई सब्ज़ी नहीं होती है, वरना मूली के पराठे भी बनते हैं, गोभी के भी बनते हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आलू के ही बनते हैं, लेकिन आलू एक ऐसी सब्ज़ी होती है, बेसिक सी सब्ज़ी होती है कि सारी सब्ज़ी घर में ख़त्म हो जाए फिर भी आलू, प्याज और टमाटर तो घर में रखे ही रहते हैं। तो इस वजह से फिर हम लेडीज़ को ना वही वाला ऑप्शन नज़र आता है कि चलो आलू के पराठे बना देते हैं। तो बस इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा बनते हैं आलू के पराठे। तो देखिए बच्चों के लिए मैंने बना दिए हैं पराठे और इधर विदांश जो है नाश्ता करने लगा है और वंशिका भी आएगी अभी नाश्ता करने के लिए। तो थोड़ा बहुत मतलब टाइम का आगे पीछे हो जाता है दोनों का, क्योंकि तैयार होने में ना कभी कोई कहता है कि तू पहले नहाएगी, कभी कोई कहता है कि तू पहले नहाएगा, तो बस पहले पहले में थोड़ा सा दोनों का ऐसे गड़बड़ा सा जाता है। तो दोनों बच्चे बैठ के जो है नाश्ता कर लेंगे और जब तक बच्चे करेंगे नाश्ता मैं कर देती हूँ उनका टिफ़िन पैक। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज जो है बच्चों को एक बहुत सिंपल सा मैं नाश्ता देने वाली हूँ। तो विदांश ले जाएगा सॉस और पराठा और वंशिका ले जाएगी दही के साथ पराठा। तो दही जो है ना मतलब जब तक वो खाएगी तब तक नॉर्मल हो जाएगी। तो इससे दही मैं उसको देती ही हूँ क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा पसंद है और मैंने मतलब मॉर्निंग में ही बाहर निकाल दी थी। वैसे तो इस टाइम पे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं होती है, बट फिर भी मैं रख देती हूँ। हल्का सा नमक डाल दिया है मैंने ऐसे ही, बाकी मिक्स वो अपना स्कूल में जाके कर लेगी। और यहाँ पर मैं एक एक याकुल्ट रखूँगी एक पोर्शन में बच्चों के लिए, साथ ही मैं रखूँगी उनके लिए पराठे दोनों के लिए।
और पराठों के बाद मैं जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं ना, जिसके ऊपर चॉकलेट की कोटिंग होती है, वो रखने वाली हूँ। तो इस तरीके से ये जो लंच बॉक्स है ना, थोड़ा सा स्पेशल बन गया था और दोनों बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं इस तरीके का अपना टिफ़िन देख के ना, उनको मतलब बहुत सारी चीज़ें दिखती हैं तो खुश हो जाते हैं। तो देखिए उनका जो है टिफ़िन पैक है। उसके बाद बारी आती है फ्रूट ब्रेक की, तो फ्रूट ब्रेक के लिए दोनों बच्चों को दूँगी एक एक बनाना। तो ये जो उनका बनाना का कवर है जिसमें वो बनाना ले जाते हैं, तो इसमें जो है दोनों बच्चों के लिए मैं बनाना रखूँगी। बच्चे दोनों अपना नाश्ता जो है फिनिश कर रहे थे, तब तक जो है मैंने उनके टिफ़िन उनके बैग में रख दिए हैं। और हाँ, बच्चों के स्कूल की टाइमिंग यहाँ पर भी चेंज हो गई है, तो काफ़ी पहले से ही चेंज हो गई थी। मतलब जब मैं हरिद्वार थी तब बच्चों के स्कूल की टाइमिंग चेंज हो गई थी। तो वैसे बच्चे जो है सेवन थर्टी उनकी बस आती थी, लेकिन अब जो है ना एट थर्टी के भी बाद आती है। तो थोड़ा सा ये एक चीज़ ठीक हो गई है कि बहुत अर्ली मॉर्निंग नहीं उठना पड़ता है। तो जैसे मैं सुबह फाइव थर्टी उठती थी, तो अभी जो है ना मैं सात बजे उठती हूँ बच्चों के लिए। तो सात बजे उठ के भी अपना इतना टाइम रहता है कि बच्चों के लिए नाश्ता वाश्ता बना दो और उनको रेडी कर दो। तो इसलिए जो है ये चीज़ थोड़ा सा ठीक हो गई है, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग तो कोहरा ही इतना ज़्यादा रहता है कि उस टाइम पे तो उठने का मन ही नहीं करता है। तो देखिए यहाँ पर जो है वंशिका के मैंने बना दिए हैं बाल और बस अभी रेडी हैं दोनों बच्चों को मैं कैप बना दूंगी और थोड़ा थोड़ा सा फेस पे मॉइस्चराइज़र। आप लोग बहुत ज़्यादा पूछते हो दीदी आप अपने बच्चों के फेस पे क्या लगाते हो, तो बच्चों के फेस पे मैं मामाअर्थ का मॉइस्चराइज़र लगाती हूँ, कोई एक नहीं, जो भी अवेलेबल होता है घर पे वो लगा देती हूँ। तो ऐसे किसी एक मॉइस्चराइज़र का नाम नहीं है। पहले मैं जॉनसन्स बेबी लगाती थी, लेकिन अब मैंने जॉनसन्स बेबी छोड़ दिया है, तो अब ममाअर्थ के या जो भी मॉइस्चराइज़र मैं यूज़ करती हूँ मैं बच्चों के फेस पे वही लगा देती हूँ। तो बस यहाँ पर दोनों बच्चों को कैप बना दी है, ग्लव्स पहना दिए हैं क्योंकि ठंडा बहुत ज़्यादा है।
स्कूल का टाइम हो गया। ग्लव्स पहन लो।
बहुत भारी बैग है।
भारी हो रहा है?
हाँ मैंने
बहुत दिनों बाद जा रहे हो ना।
ग्लव्स व्लव्स पहन लिए तुमने?
सब पहन लिए, सब है, डन है।
बहुत टाइम बाद नहीं मैंने ना वेरी मैं भूल गया था कि मैंने देखो मैंने
चलो पैक करके बाय। लड़ाई नहीं करना दीदी घर आओगे तो ठीक है।
मैं भूल गया। बाय मम्मा। रात को मिलते हैं।
तो बच्चों को ड्रॉप करने के लिए चले गए हैं उनके पापा और अब जो है मैं सबके लिए नाश्ते की तैयारी करूँगी। तो आ, सबसे पहले तो ना मैं मूली जो है उसको ग्रेट करके रखूँगी क्योंकि आज औरों के लिए बने हैं मूली के पराठे। और आज हमारा थोड़ा सा प्लान ये भी था कि हम लोग जो है ना थोड़ा सा मार्केट चले जाएँगे शॉपिंग वगैरह करने। तो जैसे मेरी ननद आई हुई है ना तो उनको शॉपिंग करनी है। तो इसीलिए हमने सोचा था मार्केट जाएँगे शॉपिंग करेंगे। तो इसीलिए जो है मैं मूली के पराठे जो है बना के रख दूँगी। तो बच्चों के पापा घर पे ही रहने वाले हैं आज। और यहाँ पर जो है सारी मूली ग्रेट हो गई है। मैं इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड करके रख दूँगी ताकि ये अपना पानी जो है छोड़ दें। और जब तक ये पानी छोड़ेंगी उतनी देर में जो है ना हम लोग चाय बना के चाय भी पी लेंगे। तो मैं सबको तभी उठाती हूँ जब चाय बन जाती है। तो बस यहाँ पर जो है मैं चाय बना दूँगी अभी हम तीनों के लिए ही। सब मतलब मैं, वंशिका के पापा और वंशिका की बुआ। तो हम तीन लोग सुबह उठ के जो है पहले चाय पीते हैं, उसके बाद फिर हमारी जो है नाश्ते की तैयारी होती है। तो चाय के साथ ही मैं उनको उठाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से अदरक मैंने ग्रेट कर दी है और ऐसे ग्रेट करके जब अदरक डालते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और साथ ही साथ दूध रख दूँगी बॉईल होने के लिए तो एक साथ अपने इतने सारे जो किचन के काम होते हैं ना वो निपटते रहते हैं। तो देखिए दूध भी रख दिया है बॉईल होने के लिए। यहाँ पर ना मैंने मिल्क बास्केट से मंगाया था गार्बेज बैग तो इस बार हुआ ये है कि ये जो बड़े वाले डस्टबिन होते हैं ना उनका गार्बेज बैग आ गया है। तो पता है ऐसे समझ नहीं आता है मुझे और मैंने ऑर्डर कर दिया, लेकिन जब वो घर में आया ना तो इतना बड़ा गार्बेज बैग आया हुआ था जो बड़े वाले डस्टबिन का होता है। तो फिर मैंने मतलब उसको ही लगा दिया, मैंने कहा चलिए कोई बात नहीं, अब आ गया है तो यूज़ तो करना ही है। और यहाँ पर बन चुकी है सुबह की गर्मा गर्म चाय, बस अब हम लोग चाय पियेंगे और उसके बाद जो है हम लोग अपना नाश्ता वगैरह करके जो है ना निकल जाएँगे। और ये जो वीडियो है ना, ये आज सुबह का ही वीडियो है मतलब कि थर्सडे का। तो देखिए तीन दिन का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि वही है कि थोड़ा थोड़ा सा ही शूट कर पा रही थी। तो बस सुबह का टाइम है और जो है ना नाश्ता वगैरह इस समय हो चुका है और बस बारी आती है थोड़ा सा रूम को ठीक ठाक करने की। तो बस यहाँ पर मैं रूम ठीक ठाक करने ही लगी हूँ और इसी के साथ जो है अपने इस वाले वीडियो का भी एंड करूँगी। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.